नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 8 सितंबर 2022 है। आज हम बात करेंगे सरसों के डूबते हुए दामों के बारे में। जयपुर में सरसों तेल कच्ची घानी एवं एक्सपेलर की कीमतें बुधवार को 20-20 रुपए की गिरावट के साथ क्रमशः तेरह सौ दो रुपए और बारह सौ इक्यानवे रुपए प्रति 10 किलो पर पहुंच गई। हालांकि कल सरसों खल की कीमतें में कोई बदलाव नहीं हुआ। भाव दो हजार चार सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल के पूर्व स्तर पर बने रहे। वैश्विक स्तर पर पाम तेल की कीमतों में गिरावट आने से घरेलू बाजार में कल सरसों की कीमतों में 50 से 150 रुपए प्रति क्विंटल तक की बड़ी गिरावट देखने को मिली। जयपुर में कंडीशन की सरसों के भाव पिचहत्तर रुपए कमजोर होकर छह हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल रह गए, जबकि अलवर, कोटा, सलोनी का भाव डेढ़ सौ रुपए कम होकर छह हजार नौ सौ पर पहुंच गया। इस सप्ताह के शुरुआती दो दिनों में खाद्य तेलों के बाजार को हल्की मजबूती मिली, लेकिन बुधवार को सोया, पाम, सरसों, कॉटन वॉश और सूरजमुखी तेल में फिर गिरावट बढ़ी। वहीं मूंगफली तेल में मामूली सुधार आया और शेष तेल तिलहन में भी अस्थिरता का माहौल रहा। अर्जेंटीना में सोयाबीन के उत्पादन बढ़ने के अनुमान से शिकागो वायदा लगभग एक प्रतिशत गिरकर तेरह दशमलव आठ पांच डॉलर प्रति बुशल तक आ गया। ब्राजील में भी सोयाबीन की अच्छी फसल के कारण सोया कॉम्प्लेक्स के वायदे में गिरावट आ रही है। इन कारणों से बुधवार को सोया तेल में ही सर्वाधिक गिरावट दर्ज की गई। विदेश बाजार में खाद्य तेलों की कीमतों में लगातार गिरावट की स्थिति बनी हुई है। जानकारों के अनुसार मलेशिया और इंडोनेशिया में जहां पाम तेल उत्पादों की इन्वेंट्री लगातार बढ़ रही है, वहीं कोविड 19 के कारण चीन की आयात मांग प्रभावित हुई है। सूत्रों के अनुसार मौसम अनुकूल होने से जहां पाम तेल के प्रमुख उत्पादक देशों इंडोनेशिया और मलेशिया में उत्पादन बढ़ने का अनुमान है, वहीं निर्यात में कमी आने की आशंका से विश्व बाजार में पाम तेल के साथ ही सोया तेल की कीमतों पर दबाव बना रहने का अनुमान है। राइटर्स ने अपनी रिपोर्ट में मलेशियाई पाम ऑयल बोर्ड के आंकड़ों से पहले इन्वेंट्री दो दशमलव शून्य तीन मिलियन टन होने का अनुमान जारी किया है। साथ ही सोया तेल के प्रमुख आयातक चीन के कमजोर आर्थिक आंकड़ों से भी मांग प्रभावित होने का डर है। Bursa Malaysia derivatives exchange BMD के नवंबर महीने के वायदा अनुबंध में पाम तेल की कीमतों में तिरानवे रिगिट यानी कि दो दशमलव चार पांच फीसदी की गिरावट आकर भाव तीन हजार सात सौ चार रिंगिट प्रति टन पर बंद हुआ। शिकागो में इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग में आज सोया तेल की कीमतों में शाम के सत्र में शून्य दशमलव चार फीसदी की गिरावट आई।
देश भर की मंडियों में बुधवार को सरसों की दैनिक आवक दो दशमलव दो पांच लाख बोरियों की हुई, जबकि मंगलवार को भी आवक इतनी ही बोरियों की हुई थी। कुल आवकों में प्रमुख उत्पादक राज्य राजस्थान की मंडियों में पिचानवे हजार बोरी, मध्य प्रदेश की मंडियों में बीस हजार बोरी, उत्तर प्रदेश की मंडियों में चालीस हजार बोरी, पंजाब एवं हरियाणा की मंडियों में बीस हजार बोरी तथा गुजरात में दस हजार बोरी तथा अन्य राज्यों की मंडियों में चालीस हजार बोरियों की आवक हुई। दोस्तों, तिलहन, दलहन, मसाला, सोना चांदी या कच्चे तेल पर विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं। Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो बयालीस कमोडिटीज पांच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।